Hello everyone, you all are welcome back to our channel the white slate Padhai. और आज हम लोग Rise of Buddhism के बारे में बात करने वाले हैं। हम लोग Ancient History पढ़ रहे हैं, तो इससे पहले हमने pre historic era, indus valley civilization, vedic civilization कर लिया है। उसके बाद आता है हमारा बुद्धिज़्म और फिर आता है जैनिज़्म। तो आज हम बुद्धिज़्म स्टार्ट करने वाले हैं, जिसमें हम स्टार्टिंग जो है वो गौतम बुद्धा की स्टार्टिंग लाइफ से करेंगे, एक जनरल ओवरव्यू से कि उनकी जन्म कब हुई, उनकी मृत्यु कब हुई, या उनके फादर का नाम क्या था, मदर का नाम क्या था, ये सारी की सारी चीज़ें जो है इससे शुरुआत करेंगे हम। और आगे लास्ट तक बुद्धिज़्म के बारे में जो है, Rise of Buddhism के बारे में सारी चीज़ें जानेंगे। तो चलिए फिर बिना टाइम वेस्ट किए चलते हैं बुद्धिज़्म में बुद्धा की लाइफ की तरफ।
तो जो गौतम बुद्धा हैं उनका बर्थ 563 बीसी में हुआ था, लुम्बिनी या फिर जिसे कपिल वस्तु भी कहते हैं उस जगह पे। और जो मेजर इवेंट दूसरा होता है किसी की लाइफ का वो है डेथ। तो डेथ उनकी 483 बीसी में हुई थी कुशीनगर, जो कि बिहार में एक जगह है वहाँ पर। पहले उनका नाम गौतम बुद्धा हमेशा से ही नहीं था, उनका चाइल्डहुड नेम था सिद्धार्थ। और उन्हें फिर बाद में टाइटल्स मिले हैं जैसे कि शाक्य मुनि या फिर बुद्धा जो हम उन्हें बोलते हैं। अब शाक्य मुनि जो है वो उन्हें इसलिए मिला है क्योंकि उनके जो फादर थे शुद्धोधन, वो शाक्य ट्राइब के हेड थे, तो इसलिए उन्हें शाक्य मुनि या बुद्धा भी कहा जाता है। उनकी मदर थी महानयांका और महानायका, और फिर बाद में कुछ टाइम उनकी फॉस्टर मदर भी रही हैं, वो थी प्रजापति गौतमी। इसके साथ ही उनकी वाइफ थी जिनका नाम था यशोधरा, और एक लड़का था जिसका नाम था राहुल। तो ये थे बुद्धा के जीवन के कुछ इम्पॉर्टेंट लोग और उनकी बर्थ और डेथ का टाइम और जगह। और फिर आता है मेजर टाइमलाइन ऑफ बुद्धा कि कब कौन सी चीज़ उनके जीवन में घटित हुई। तो सबसे पहली जो चीज़ थी कि उन्हें चार साइट्स दिखाई दिए जिसकी वजह से उनकी लाइफ जो है वो बिल्कुल चेंज हो गई 29 इयर्स के जब वो थे तब। और वो चार चीज़ें जो थी वो थी कि उन्हें एक ओल्ड एज्ड आदमी दिखाई दिया, उन्हें एक बीमारी से ग्रस्त इंसान दिखाई दिया, और फिर उसके बाद उन्होंने एक इंसान की डेथ देखी, और फिर एक सेज को देखा, एक महात्मा को देखा। तो जब उन्होंने इन चार चीज़ों को देखा है तो इससे उनकी लाइफ में कुछ क्वेश्चंस जो हैं वो आए, जिसकी वजह से उन्होंने जो है अपनी 29 इयर्स की उनकी छोट एज थी तभी उन्होंने ट्रुथ को सर्च करने के लिए घर जो है वो छोड़ दिया अपना। और इस क्रिया को leaving house for searching truth, इसको हम वो लोग बोलते हैं महान महाभिक्षानिकरम। तो ये जो महाभिक्षानिकरम है ये इन्होंने अपना कर लिया था 29 इयर्स की एज में।
और फर्स्ट जब ये यहाँ से निकले हैं तो इनके दो टीचर रहे हैं। एक टीचर थे इनके अलारा कलाम और दूसरे टीचर इनके रहे हैं रुद्रका रामपुता। तो ये अपने घर से निकलने के बाद एक पीपल ट्री के नीचे, जिसे वट वृक्ष भी कहा जाता है, वहाँ पर बैठ के इन्होंने एक नदी थी निरंजना, उसके तट पर बैठ के पीपल ट्री के नीचे अपना मेडिटेशन करना स्टार्ट कर दिया। और ये ट्वेंटी नाइन ईयर्स के थे तब अपने घर से निकले थे। और फिर उसके बाद ये फोर्टी नाइन डेज़ तक लगातार जो है वो मेडिटेशन करते रहे। तो एक बार इन्हें जो है गया में मेडिटेशन करते हुए गया में जो है फोर्टी नाइन्थ डे पे बौद्धत्व जो है वो प्राप्त हुआ। मतलब कि उन्हें अपना एक जो ट्रुथ जिसकी सर्च में वो निकले थे वो चीज़ प्राप्त हुई है forty ninth day of meditation में गया में अगर जगह पूछी जाती है तो। अब इन्होंने फिर अपना फर्स्ट सेरमन दिया, मतलब कि अपना जो भी उन्होंने अपने ज़िंदगी में महसूस किया उस चीज़ को इन्होंने दूसरे लोगों को भी बताया कि आखिर क्या सच है, क्या झूठ है, किस तरह से इंसान को अपनी ज़िंदगी जीनी चाहिए। तो ये इस चीज़ को उन्होंने सभी बातों को जो है पहली बार लोगों के सामने प्रस्तुत किया। तो वो जगह थी सारनाथ हमारी वाराणसी में, जहाँ पर उन्होंने अपना फर्स्ट सेरमन जो है वो दिया है। फिर उसके बाद इन्होंने अपने ज़्यादातर जो सेरमन है वो श्रावस्ती उत्तर प्रदेश में दिए हुए हैं। मैक्सिमम सेरमन्स, ज़्यादातर टीचिंग्स इनकी वहीं पर रही हैं। एक बार फिर इनके साथ क्या हुआ था कि सारनाथ में ही ही establish Sangha and first lady pupil was Prajapati Gautami. इन्होंने जो है एक सांघा बनाया। सांघा मतलब बुद्धिज़्म वाले जो लोग हैं, एक तरीके से आप कह सकते हैं उनकी एक ट्राइब सी जो है, और ये कहा कि ठीक है और भी लोग जो हैं वो उसमें जुड़ें और लोगों को और प्रीचिंग्स जो हैं वो दें। तो वो जो पहला एस्टेब्लिश जो उनका सांगा था वो इन्होंने अपना सारनाथ में बनाया है। और वहाँ पे पहली बार कोई लेडी जो है वो थी, वो आई और वो थी प्रजापति गौतमी। इस लेडी को जो है उन्होंने जो उनकी फॉस्टर मदर भी रही हैं, जिन्हें हम फॉस्टर मदर भी कहते हैं, ये लेडी भी गौतम बुद्धा के जैसे ही जो है सर्च ऑफ ट्रुथ में आई थी और फिर ये भी मॉन्क बनना चाहती थी, तो उसी टाइप का जो है इस वजह से ये यहाँ पर आती हैं। अब बुद्धिज़्म के तीन ज्वेल्स हैं जिनको कहा जाता है बुद्धा, धामा और सांगा। इसी तरीके से चार नोबल ट्रुथ्स हैं जिन्हें बुद्धा ने डिस्कवर किया था, वो है सौरो, कि आखिर दुख क्या है, कॉज ऑफ सौरो, कि दुख क्यों है किसी की ज़िंदगी में, प्रिवेंशन ऑफ सौरो, और उसे कैसे बचाया जा सकता था कि ना हो दुख, and the path of prevention of sorrow, और जो पाथ है, कौन सा पाथ लें हम, कौन से रास्ते पर चलें ताकि जो है किसी भी प्रकार का कोई दुख हमारी ज़िंदगी में ना हो। तो अगर ये चार चीज़ें इंसान जान ले कि दुख क्या है ज़िंदगी में, क्यों है, उससे कैसे बचा जा सकता है और जैसे बचना है उसकी तरफ चलने लग जाए, तो बस यही चार चीज़ें जो हैं वो हमें हमारी ज़िंदगी में हमेशा खुश रख सकती हैं, आगे बढ़ा सकती हैं। इसी तरीके से अब किस तरीके से सौरों का प्रिवेंशन करें, इसके बारे में भी उन्होंने आठ जो हैं वो 8 फोल्ड पाथ एक जो है वो बताया है। उसमें सबसे पहली चीज़ है नो द ट्रुथ, कि आपको सच्चाई पता होनी चाहिए कि सच्चाई क्या है। कभी भी नेगेटिव ना सोचें आप, ऐसा कुछ ना बोलें जो दूसरों को हर्ट करे। हमेशा सही एक्शंस लें किसी भी चीज़ के लिए, सही व्यापार या आप अपने अर्निंग के लिए एक सही, अ, जो है नौकरी चुनें। ये नहीं कि वो जो नौकरी आप कर रहे हैं या जो भी आपका लाइवलीहुड है उसकी वजह से दूसरे को तकलीफ़ हो, तो ऐसे ही कोई भी लाइवलीहुड जो है वो हमें नहीं चुननी है। फिर हमारे एफर्ट्स सही होने चाहिए और कंसंट्रेशन के साथ हमें आगे बढ़ना चाहिए और हमारा दिमाग भी है जो वो माइंडफुलनेस से भरा होना चाहिए। ये नहीं कि वो बहुत सारी प्रॉब्लम से और अलग-अलग चीज़ों से भरा हुआ है, नहीं, वो खाली होना चाहिए। कंसंट्रेशन के साथ जो है मेडिटेशन के साथ शांत दिमाग से हमें काम करना चाहिए। तो अगर हम ये 8 फोल्ड पाथ जो है इस पर चलते हैं तो हम सौरों को ज़रूर हरा देंगे। अब इसके बाद आते हैं हमारे बुद्धा के सेक्शंस। तो जो इनके सेक्शंस हैं, वो टू सेक्शंस में डिवाइड हो गए थे 383 बीसी में। Buddhism was first divided into two sections in two three eighty three B C. तो दो जो है इनकी अलग-अलग बुद्धिज़्म उसमें चला गया। एक था हमारा सतावीरा जो ट्रेडिशनिस्ट थे और दूसरी तरफ थे महासंघिका जो कि थोड़ा सा चेंज किया। देखो हर एक जो नया रिलीजन या नई थिंकिंग आती है तो पहले तो लोग उसे एज इट इज़ एक्सेप्ट करते हैं, लेकिन फिर उसके बाद उसके ऊपर कुछ क्वेश्चंस आ जाते हैं लोगों के और उन्हें लगता है कि शायद ऐसे नहीं, इस तरीके से जो चीज़ है वो होनी चाहिए। तो वही यहाँ पे हुआ 383 बीसी में सतावीरा नाम के जो लोग थे बुद्धिज़्म से वो हो गए, एक वो बन गया उनका सेक्शन, वो थे ट्रेडिशनिस्ट कि जो चीज़ चली आ रही है उसी को उसी हिसाब से मानेंगे। और दूसरी तरफ थे हमारे महासंघिका वाले, वो थोड़ा सा चेंज्ड बुद्धिज़्म ही फॉलो कर रहे थे पर थोड़ा सा चेंज्ड उनकी थिंकिंग थी। इसके बाद फिर से फर्स्ट सेंचुरी एडी में बुद्धिज़्म दोबारा से डिवाइड होती है और इस बार जो है दो फिर से अलग-अलग इसके हिस्से होते हैं। एक तो है हिननयांका और दूसरी तरफ है महायाना। तो जो हिननयांका है वो लोग ओरिजिनल टीचिंग ऑफ बुद्धा के बिलीवर्स थे और जो महायाना वाले थे वो हेवनलीनेस ऑफ बुद्धा जो थे उनके बिलीवर्स थे कि जो अब हेवन में चले गए हैं उनके, उनको बिलीव करते हैं और आइडल वर्शिप भी करते हैं। मतलब बुद्धा की, बुद्धा जी की बहुत मूर्तियाँ वगैरह बना के उसकी पूजा करना, ये सब चीज़ भी महायाना वाले लोग जो हैं वो कर रहे हैं। पर जो हिनान्यांका वाले लोग हैं वो आइडल वर्शिप में नहीं मानते, वो ओरिजिनल टीचिंग्स जो थी बुद्धा की उसमें मानते हैं। अब आते हैं हम बुद्धिस्ट लिटरेचर पे, जिसे हम ट्राई पताका बोलते हैं।
ये आपकी बुद्धिस्ट लिटरेचर वाली जो बुक है इसे पाली लैंग्वेज में लिखा गया है और इसकी कुछ चीज़ें देख लेते हैं, जैसे कि ट्राई पताकाज मैंने आपको बोला तो तीन बुक्स हैं इसका मतलब। तो जो पहली बुक है वो है विनय पिताका, इसमें जो है डिसिप्लिन लिखा हुआ है, it is a book of discipline और इसे उपाली ने लिखा था। बुक ऑफ डिसिप्लिन की कैसे एक बुद्धिस्ट इंसान को जो है क्या-क्या चीज़ें फॉलो करनी चाहिए, उस टाइप की चीज़ें जो हैं इसमें रूल्स जो हैं वो लिखे हुए हैं। मोनेस्टिक रूल्स फॉर मॉन्क्स, कि मॉन्क्स जो हैं उन्हें क्या-क्या रूल्स फॉलो करने चाहिए। फिर आती है आपकी सूता पिता का, इसे आनंद ने लिखा है और इसे इसमें बास्केट ऑफ सूताज लिखे हुए हैं, मतलब कि जो भी हमारे बुद्धा के सेरमन्स थे उनमें क्या-क्या टीचिंग्स थी उन सब चीज़ों के बारे में यहाँ पे सूता पिताका में लिखा हुआ है। और फिर थर्ड जो बुक है, क्योंकि ट्राई पताका नाम था इसका तो तीन बुकें हैं, वो है आपकी अभिधामा पिताका, जिसमें जो है जिसे मंगोली पुत्रा ने लिखा हुआ है, मंगोली पुत्रा तीसिया। और इसमें जो है जो भी हमारी सूताज जो फिलॉसफी सारी चीज़ें जो दी हुई हैं हमारी बुद्धिस्ट बुद्धा ने, उन सब चीज़ों की एक फिलोसफिकल फॉर्म में जो है वो दिखा हुआ है यहाँ पे। एक तरीके से आप कह सकते हैं उसका एक्सप्लेनेशन जो है यहाँ पर दिया हुआ है। इसी तरीके से जताका लिटरेचर्स हैं जो बुद्धिस्ट में ही आती हैं। इसमें आपके बुद्धा के प्रीवियस बर्थ्स जो थे वो पोएम के फॉर्म में लिखे हुए हैं और कम से कम फोर फाइव फोर्टी सेवन जताकाश जो हैं वो पाई जाती हैं यहाँ पे। तो बुद्धा ने अपने शायद प्रीवियस जन्म को भी जितने भी थे उनके उनको भी डिस्कवर कर लिया था, तो उनके बारे में यहाँ जताका लिटरेचर में लिखा हुआ है। अगर आप देखते हैं तो यहाँ पे बनारस, बनारस था पाकिस्तानी जो है वो लास्ट बुद्धिस्ट टेक्स्ट है जो इंडिया में प्रोड्यूस किया गया था। इसके अलावा यहाँ पे जो आंगुतारा निकाया है वो सिक्सटीन महाजनपदास के बारे में भी जो है डिस्क्राइब करता है। तो ये कुछ टेक्स्ट हैं जो उनके टाइम के मिले हुए हैं, चाहे वो आपका बनारस, बनारस था पाकिस्तानी हो या फिर आपका अंग, अंगुत्तरा निकाया हो, इन सब में कहीं ना कहीं उस टाइम पे जो इंडिया में कंडीशन चल रही थी और बाकी जगहों पे जो चल रही थी और गौतम बुद्धा का उसकी लाइफ पे क्या असर हुआ, ये सारी चीज़ें जो हैं वो दी हुई हैं। इसके अलावा एक नॉर्मल चीज़ है जो शायद अशोका के टाइम पे आप आगे भी पढ़ेंगे, मौर्यन एम्पायर के टाइम पे, पर क्योंकि रिलेटेड गौतम बुद्धा से है तो इसलिए बता देती हूँ कि गौतम बुद्धा की बर्थ प्लेस के बारे में जो भी चीज़ें हैं वो जो रुम्मी देई पिलर है अशोका मौर्य वाला, तो वो जो है उसमें लिखा हुआ है सारा का सारा रुम्मी देई पिलर में अशोका ने बर्थ प्लेस के बारे में गौतम बुद्धा की सारी चीज़ें जो वो इंस्क्राइब करवाई थी, लिखवाई थी। अब फाइव ग्रेट सिंबल्स हैं जो हमारे गौतम बुद्धा के साथ जोड़े जाते हैं, जैसे कि फर्स्ट सिंबल है उनके बर्थ का, जो आपका एक लोटस से, एलिफेंट से या बुल से दिखाया जाता है हमेशा। फिर ग्रेट डिपार्चर, मतलब जब उन्होंने अपना घर जो है छोड़ दिया महा भिक्षानी कर्मा के लिए, तो उसे दिखाने के लिए हॉर्स का इस्तेमाल किया जाता है। फिर उन्हें निर्वाणा मिला जब वो एनलाइटन हो गए थे फोर्टी नाइन्थ डे पे। तो हमने अभी बात की थी कि वो पीपल ट्री के नीचे बैठे थे, तो इसी वजह से बौद्धि ट्री जो है वो उनके एनलाइटमेंट को दर्शाता है। फिर उन्होंने अपना फर्स्ट सेरमन जो है वो दिया, तो उसे धामा चक्रा बोलते हैं और उसे हम व्हील से दर्शाते हैं, व्हील उसका सिंबल है। इसी तरीके से जब वो यहाँ पे अर्थ को छोड़कर और हेवनली हो गए, ऊपर चले गए, कहीं अलग ही विलीन हो गए, तो उसको, उनकी डेथ को हम महानिर्वाणा के नाम से जानते हैं और उसे दिखाने के लिए स्तूपा या फिर फुटप्रिंट्स जो हैं वो सिंबल्स हैं हमारे। इसी तरीके से जब हमारे गौतम बुद्धा जी नहीं रहे तो फोर बुद्धिस्ट काउंसिल हुई जो अलग-अलग लोगों ने करवाई और उसके साथ-साथ कुछ चीज़ें जो हैं आगे कुछ आउटकम्स उनके निकले। तो उसमें से फर्स्ट जो काउंसिल थी वो हमारे अजात शत्रु जो राजा था उसकी रेन में हुई, राजगृह बिहार में। ये आपकी हुई थी फर्स्ट से लेके 483 बीसी के बीच में। और इसका आउटकम ये निकल के आया कि इस टाइम पे विनय पिताका और सूता पिताका जो ट्राई पिताकाज हैं, बुद्धिस्ट लिटरेचर है जो मेन, उनमें से दो जो थी वो इस टाइम पर लिखी गई। इसी तरीके से सेकंड जो है वो काला अशोका की रेन में होती है वैशाली बिहार में, और ये आपकी 383 बीसी में हुई है। और इसके टाइम पे जो डिवीजन था हमारा सतवीरा और महासंगिका वाला, वो निकल कर आता है कि दो सेक्शंस में जो है, सेक्शंस में जो है बुद्धिस्ट लोग जो हैं वो डिवाइड हो गए थे हमारे। फिर जो थर्ड सेरमन थी वो आपकी 250 से 251 बीसी के बीच में हुई है अशोका के टाइम पे, पाटलिपुत्र बिहार में। तो आप देखिए अभी तक जो तीनों हुई हैं वो बिहार में ही हुई। और इस टाइम पे जो आपकी लास्ट वाली ट्राई पिताका है अभिधामा पिता का, वो जो है वो लिखी गई अशोका के टाइम पे। और जो फोर्थ और लास्ट बुद्धिस्ट काउंसिल हुई है वो कनिष्क राजा के समय पर हुई कश्मीर में। और इस टाइम पे जो है फिर से जो और दो डिवीजन्स हमारे बुद्ध, बुद्धिज़्म के हुए हैं, हिनायान और महायान, तो उनमें जो है चेंजेस आ गए, वो दोनों के दोनों यहाँ पर टेक प्लेस हो जाते हैं। तो ये था सब हमारे गौतम बुद्धा और उनके बारे में, उनकी लाइफ के बारे में, उनकी टीचिंग्स के बारे में, उस टाइम की इंडिया के बारे में। अब नेक्स्ट क्लास में हम लोग राइज ऑफ जैनिज्म के बारे में जानेंगे।
To last with the webs I'm weaving, I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing.